Good morning students BA first year economics की क्लास में पेपर फ़र्स्ट में आज हम पढ़ेंगे Nature of Economics यानी अर्थशास्त्र की प्रकृति। अर्थशास्त्र की प्रकृति में हम ये चीज़ देखेंगे कि क्या अर्थशास्त्र कला है या विज्ञान है अथवा ये दोनों ही है। यदि अर्थशास्त्र विज्ञान है तो इसमें हम देखेंगे कि क्या अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान की कैटेगरी में आता है या आदर्शात्मक विज्ञान की कैटेगरी में आता है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जानने के लिए कि क्या अर्थशास्त्र विज्ञान है, हमें विज्ञान की डेफिनेशन जान लेना ज़रूरी है। विज्ञान क्या कहलाता है? विज्ञान होता है किसी भी विषय के क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहते हैं, जिसमें किसी तथ्य विशेष के कारण एवं परिणाम के पारस्परिक संबंध का अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार विज्ञान में तथ्यों का क्रमबद्ध अध्ययन होता है, इसमें कारण और परिणाम का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, यानी आप अगर मेन मेन हेडलाइंस देखें, हम साइंस होने के लिए क्या जरूरी है? क्रमबद्ध ज्ञान होता है। ठीक है, क्रमबद्ध ज्ञान, कारण और परिणाम का संबंध होता है। ठीक है ना, कारण और परिणाम के बीच में कोई संबंध रहता है। और तीसरा क्या है, तथ्य जो होते हैं इसमें तथ्य, उन तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, फैक्ट्स के आधार पे बात की जाती है यहाँ पे। तो क्या इकोनॉमिक्स भी ऐसा ही है? तो हम देखते हैं सबसे पहले क्रमबद्ध अध्ययन, सिस्टमेटिक स्टडी। अर्थशास्त्र सर्वप्रथम आर्थिक तथ्यों को एकत्रित करता है। आपको ध्यान ही है कि हम क्या करते हैं, जो भी डाटा होते हैं, जो भी फैक्ट्स होते हैं इकोनॉमिक्स से रिलेट करते हुए या इकोनॉमिक जो भी हमारे तथ्य होते हैं, इनको हम सबसे पहले एकत्रित करते हैं। फिर इनका वर्गीकरण कर किया जाता है। वर्गीकरण करने के बाद में विश्लेषण किया जाता है। इसके बाद में इन तथ्यों को निश्चित करने वाले साधारण सिद्धांतों की खोज की जाती है, की खोज की जाती है। अतः अर्थशास्त्र क्या हुआ, एक विज्ञान हुआ। कैसे? अगर आप स्टैटिस्टिक्स में, सांख्यिकी में आप पढ़ते ही हैं इस चीज़ को कि वहाँ पर डाटा एकत्रित किए जाते हैं, इन डाटा के आधार पर आप एनालिसिस करते हैं, एनालिसिस करने के बाद में आप उसको सिद्धांतों में डालते हैं। तो ये क्या है, ये सारे गुण विज्ञान में हैं। तो क्या इकोनॉमिक्स भी विज्ञान ही हुआ? इस, इस, इस ग्राउंड पे आधार पे तो कह सकते हैं कि हाँ विज्ञान है। सेकंड देखते हैं आर्थिक नियम, इकोनॉमिक लॉज। अर्थशास्त्र में भी विज्ञान की भांति कारण परिणाम का संबंध पाया जाता है, जैसे कि मांग का नियम। मांग के नियम में क्या है, कीमतों में परिवर्तन होता है तो मांग में परिवर्तन आता है। तो कीमत में जो परिवर्तन हुआ वो क्या है, कारण। और मांग में जो परिवर्तन आ रहा है वह क्या है, परिणाम है। इसी प्रकार से आप देखिए, हास्यमान सीमांत उपयोगिता नियम लीजिए या समसीमांत उपयोगिता नियम लीजिए, इन सभी में आपको क्या है, कारण और परिणाम के बीच में संबंध प्राप्त होता है। जैसे कि अगर हम सीमांत सीमांत उपयोगिता नियम को लेते हैं। ये क्या कहता है कि जैसे जैसे हम किसी वस्तु की इकाइयों का निरंतर उपभोग करते जाते हैं, ठीक है, जैसे जैसे इकाइयों का उपभोग करते जाते हैं, उस वस्तु से प्राप्त होने वाली जो सीमांत उपयोगिता है वह क्या होती है, कम होती जाती है। तो कम होती जाना सीमांत उपयोगिता, ये तो है परिणाम। और कारण क्या है? कारण है इकाइयों में निरंतर, यानी इकाइयों के उपभोग में निरंतर वृद्धि, ये क्या है, कारण कहलाता है। तो कारण परिणाम संबंध यहाँ पर भी जाहिर होता है। इसके अलावा नेक्स्ट है मुद्रा मापदंड का पैमाना। ठीक है, मुद्रा मापदंड के पैमाने में आप देखिए कि अर्थशास्त्र में हम क्या करते हैं, मापदंड के रूप में किसका उपयोग करते हैं, मुद्रा का उपयोग किया जाता है। आप कोई सा भी मापदंड अगर आप लेते हैं तो उसमें हम मुद्रा को एज ए मेजरमेंट के रूप में लेते हैं, as a scale of measurement के रूप में हम इसको उपयोग में लेते हैं। ठीक है, जैसा कि मान लीजिए कि आप समसीमांत उपयोगिता नियम में क्या किया जाता है, समसीमांत उपयोगिता नियम क्या कहता है कि कोई व्यक्ति बहुत सारी वस्तुओं का जो उपभोग करेगा तो उपभोग वो जो करेगा कब तक करेगा, जब तक कि उस वस्तु से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता उस वस्तु की कीमत के बराबर नहीं हो जाती है। ठीक है ना, तो अगर फॉर्मूला देखें एम यू एक्स बराबर P X, M U Y बराबर पी वाई, ठीक है ना, ये तो है सिंग फॉर्मूला। और जब हमें बहुत सारी वस्तुओं का उपभोग कर रहे हैं तब ये फॉर्मूला कैसे हो जाता है, M U X upon P Y बराबर M U Y upon M U Y upon P Y. ठीक है, ये इस तरीके से फॉर्मूला बन जाता है आपका। तो यहाँ पर भी आपने क्या है, मुद्रा को मापदंड के रूप में लिया है। इसी प्रकार उपभोक्ता की बचत में भी आप देखेंगे, जब आप इसको स्टडी करेंगे तब आपको पता चलेगा कि उपभोक्ता की बचत का जो कैलकुलेशन किया जाता है उसमें भी हमने मुद्रा के मापदंड को, मुद्रा को एज अ मेजरमेंट के रूप में उपयोग में लिया है। नेक्स्ट है, प्रयोग करना संभव है, एक्सपेरिमेंट आर पॉसिबल. अर्थशास्त्र में भौतिक शास्त्र एवं रसायन शास्त्र की तरह प्रयोगशाला नहीं होती है। ये तो सीधी सी, ये सही है कि जैसा फिजिक्स में या आप केमिस्ट्री में आप देखते हैं कि वहाँ एक लैब होती है, ऐसा यहाँ नहीं होता है। किंतु यहाँ हम विभिन्न आर्थिक नीतियों का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस ये हम यहाँ देखते हैं। ठीक है, इस अनुभव के आधार पे आगे की नीतियों में परिवर्तन करते रहते हैं। अतः यह एक प्रकार से प्रयोग ही है। यहाँ समूची अर्थव्यवस्था क्या बन जाती है, प्रयोगशाला बन जाती है। समूची अर्थव्यवस्था यहाँ प्रयोगशाला बन जाती है।